यह है अलसी क्या आप जानते हैं इसकी बीज में बहुत फायदा होता है इसकी बहुत अच्छी चटनी बनती है इसकी बीज इसको हल्की सी ताबा को गरम करके दो मिनट अच्छी तरह से इसको भून लेना चाहिए ताबा में इसके बहुत फायदे होते हैं यह पाचन शुधा पहरने में मददगार होता है, इसकीन के लिए बेतरीन होता है, एंसर से बचाता है इसको हमने हलकी सी बूनके, मिक्सीजार में डाल दिये, थोरिशी खशखश, नमक और देखे एक पचली सी ऐसे पेस्ट बना लिए फिर इसको हम कटोड़ी में डाल लिए फिर बारिक-बारिक कटी हुई मीर्च और प्याज इसमें डाले थोरी सी पानी थोरा शशशो का तेल फिर इसको एक अच्छी तरह से इसको मिक्स करके मिक्स कर लिए हम यह हमारी चटनी तेयार हो गई इसमें बहुत फायदा होता है और बहुत टेस्ट होता है